बहुत बहुत स्वागत है आपका। Thank you very much for coming to the session. तो आज की प्रैक्टिस शुरू करते हैं। एक छोटी सी कॉन्वर्सेशन की यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे। Husband and wife are talking together, right. इस कॉन्वर्सेशन में जो भी सेंटेंसेस हम बोलेंगे, हर सेंटेंस को बिल्कुल नेचुरली English में फॉर्म करेंगे, the way native English speakers do. I will be sharing my screen with you. Screen में आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ। हर सेंटेंस के हम ऑल्टरनेट्स देखते चलेंगे कि इन बातों को और कितने तरीके से कहा जा सकता है। साथ के साथ ग्रामर, स्ट्रक्चर, लॉजिक इसको समझते हुए चलेंगे ताकि कंसेप्ट्स क्लियर हों। जैसे कि पहला सेंटेंस है, और कितनी देर इंतजार करना पड़ेगा। एक्चुअल में खाना बन रहा है घर में and husband is waiting, right. Husband is starving भी कहा जा सकता है। हस्बैंड इज स्टार्विंग जब हमने कहा, यानी हस्बैंड को बहुत ज्यादा भूख लगी है, तो और कितनी देर इंतजार करना पड़ेगा। अब देखिए यहां पर क्या हुआ, हम समझते हैं English लेकिन अटक जाते हैं just because we try to translate Hindi sentences into English in the same word order. बस ट्रांसलेशन नहीं करना है, फीलिंग को समझिए। इंतजार करने की आप ड्यूरेशन पूछ रहे हैं, कितना इंतजार करना है, इस बात को पहुंचाइए कितने तरीके से बोला जा सकता है। पहला तरीका हुआ, how much longer do I have to wait, how much longer do I have to wait. देखिए बिल्कुल ट्रांसलेशन क्यों नहीं करना है, क्योंकि how much more long अगर आप कह देंगे तो फिर मजा नहीं आएगा, राइट। लॉन्ग, लॉन्गर, लॉन्गेस्ट, ये सारी चीजें हमको याद रखनी पड़ती हैं। कंपैरेटिव वर्ड्स हैं तो कौन से वर्ड के साथ हम मोर लगा सकते हैं, किसके साथ नहीं लगा सकते हैं, राइट। जैसे ब्यूटीफुल वर्ड है, इसके साथ आप कह सकते हैं more beautiful and most beautiful, लेकिन लॉन्ग के साथ लॉन्ग, लॉन्गर, लॉन्गेस्ट कहा जाता है, बिग, बिगर, बिगेस्ट कहा जाता है। तो एक सेंटेंस से सारी चीजें समझनी नहीं है। ढाई सौ से ज्यादा वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल है हमारे चैनल पे। पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक्सप्लोर करिएगा चैनल को पहले इस पूरे वीडियो को देखने के बाद। Alright, so how much longer do I have to wait, यानी कितनी देर और मुझको इंतजार करना पड़ेगा। आपने ई आर साथ में लगा करके ऑलरेडी कंपेयर कर दिया, लॉन्ग से लॉन्गर करना पड़ेगा। I hope you got the point. दूसरे तरीके से इसी को स्ट्रक्चर करके देखिए, how long until the food is ready. ये एक नेचुरल तरीका हो गया, पूछने का एक तरीका होता है कि कितनी देर और लगेगी दूसरे काम में। So how long until the food is ready. अब इसका लिटरल ट्रांसलेशन अगर हम हिंदी में कर देंगे तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे। सेम इसी तरीके से हम हिंदी के नेचुरल सेंटेंसेस को English में ट्रांसलेट कर देते हैं तो वो ऑकवर्ड साउंड करते हैं, राइट। तरीका सीखना है कि एक सिचुएशन में क्या कहा, कहा जाना है और किस तरीके से कहा जाना है। So how long until the food is ready, right. एक और तीसरे तरीके से बोल करके देखिए, how long will it take for the food to be ready, यानी खाना तैयार होने में कितनी देर लगेगी। अब ये जो है सिर्फ सेंटेंसेस नहीं है, इन्हीं के बेसिस पर तीन सौ करीबन सेंटेंस स्ट्रक्चर्स होते हैं। अगर आपने वो मास्टर कर लिए तो समझ लीजिए कि आप पूरी English आ गई आपको, कोई भी चीज़ आप नेचुरली बोल पाएंगे। इस स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए एक सेंटेंस बनाइएगा, जैसे कि how long will it take for the food to be ready, यानी खाना तैयार होने में कितनी देर लगेगी। अगर हम ये कहें आपको यहां पहुंचने में कितनी देर लगेगी, how long will it take for you to reach here, right. How long will it take for the food to be ready. इसी के बेसिस पर आपको यहां आने में कितनी देर लगेगी, how long will it take for you to reach here, right. तो सारा का सारा गेम है स्ट्रक्चर्स का, ग्रामर ज्यादा यूज नहीं होती है literal. Look at the next sentence, बस दस मिनट और रुको खाना तैयार हो रहा है, दस मिनट और रुको खाना तैयार हो रहा है। कुछ ऑल्टरनेट देखते हैं। देखिए जब हम अब दस मिनट और रुको को मत चक्कर में पड़िए, सिंपल बोल करके देखिए कि आपको प्रतीक्षा करने को कहना है किसी को दस मिनट के लिए, आप कह सकते हैं hold on for ten minutes.
Hold on for ten minutes and the food is ready. आपने ये कह दिया खाना तैयार हो जाएगा, फूड will be ready भी कहा जा सकता है एंड द फूड इज रेडी, ये एक नेचुरल तरीका हो गया, right. Hold on for ten minutes की जगह पर आप कह सकते हैं wait for ten minutes, stay for ten minutes, और भी कई सारी चीज़ें कही जा सकती हैं। तो अगर हमको किसी को वेट करवाना है और आपके माइंड में अगर कोई तरीका आता है इन बातों को कहने का तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। हम हर कमेंट को पढ़ते हैं, आपके sentences ठीक होंगे then I give you a like, तो समझ जाइएगा कि सेंटेंस ठीक है, और अगर गलत होगा तो उसको एक्सप्लेन कर देंगे, करेक्ट कर देंगे कमेंट सेक्शन में। Right, so please participate while watching the video. So ऐसा क्या बना रही है जो इतनी देर लग रही है? अब हस्बैंड इज सेइंग कि ऐसा क्या बना रही हो जो इतनी देर लग रही है। So what are you making, क्या बना रही हो? What are you making that's taking you so long. What are you making that's taking you so long, इतनी देर लग रही है। What are you making that's taking you this long, this long कहा जा सकता है, इतनी देर लग रही है। What are you making that's taking you that long, that भी कहा जा सकता है। इनका यह और वह ट्रांसलेशन नहीं है दिस और दैट का, ये सिचुएशन के हिसाब से यूज होते हैं। दिस कह दिया तो यो आपने मेंशन कर दिया इतनी देर जो लगा रही है वो, दैट मतलब आपने जनरल बात कह दी कि that long, या फिर सो लॉन्ग लगा के आपने बहुत इंडिकेशन दे दिया बहुत ज़्यादा देर लग रही है। So what you making that's taking you so long. I hope you got the point. Look at the next sentence. मेरे पास एक ही काम नहीं है, बहुत सारे काम साथ में करने पड़ते हैं ना। वाइफ इज रिप्लाइंग कि मेरे पास एक ही काम नहीं है, बहुत सारे काम साथ में करने पड़ते हैं। प्रॉब्लम फिर से वहीं आ जाएगी अगर हम इन सारे शब्दों को यूज़ करने की कोशिश करेंगे। सिचुएशन बताइए कि भाई एक काम के साथ कई सारे काम मैनेज करने पड़ते हैं, राइट, लुक आफ्टर करना पड़ता है, करने पड़ते हैं सारे काम at the same time, simultaneously, और भी कई सारे वर्ड्स यूज़ किए जा सकते हैं। देखिए यूज़ करते हैं। I just don't have one task, एक काम नहीं है मेरे पास में। I just don't have one task, एक काम नहीं है मेरे पास में। अब इसी चीज़ को आप और भी कई सारे तरीके से कह सकते हैं। आप ऐसे कह सकते हैं I don't only have this, सिर्फ ये नहीं है मेरे पास, I have to do many things, I have to do many things simultaneously, यानी कि एक ही समय पर। I have to do many things, I have to manage many things, I have to look after many things, right. Look after, manage, do, सबका मतलब वही है कि you have to take care of many things at the same time, एक ही समय पे आपको बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। Now look at the next sentence. कहना बहुत आसान है, मेरा काम करके देखो तो तुम्हें पता चलेगा ना। Wife is saying this, right. Wife कह रही है कि कहना बहुत आसान है कि इतनी देर लग रही है, उतनी देर लग रही है, मेरा काम करके देखो तो तुम्हें पता चलेगा। अब देखिए जब हम यहाँ ट्रांसलेशन करेंगे, कहना बहुत आसान है, हम कह देंगे इट्स इजी टू से, लेकिन फिर मजा नहीं आएगा। देखिए जो फीलिंग है उसके पीछे वो ये कहा जा रहा है इट्स इजी टू टॉक, बातें बनाना आसान है। गेटिंग माय पॉइंट, से का मतलब है कहना, लेकिन जो यहाँ पर फीलिंग है इट्स इजी टू टॉक, यानी बातें बनाना आसान है। Try walking in my shoe then you will find out, तब आपको पता चलेगा। Try walking in my shoe का मतलब हो गया मेरी जो कंडीशन है, मेरी जगह आकर के देखो, मेरा काम करके देखो, तो सिचुएशन का गेम है सारा का सारा। So it's easy to talk, try walking in my shoe and then you will find out, तब आपको पता चलेगा। And then you will get to know, तब आपको पता चलेगा। And then you will realise, तब आपको रियलाइज होगा। सो, एक कंडीशन में कई सारी बातें कही जा सकती हैं। Look at the next sentence. अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और दूसरा आप हमारी लाइव क्लासेस भी अटेंड कर सकते हैं। देखिए लाइव क्लासेस के दो फायदे होंगे। सबसे पहले तो हम आपको अपने कम्युनिटी, अपने ग्रुप में ऐड कर लेंगे, जहां पे आप दूसरे पार्टिसिपेंट्स के साथ रियल सिचुएशन में प्रैक्टिस कर पाएंगे। जिस प्रकार की ये कॉन्वर्सेशन हम यहाँ पर कर रहे हैं, पूरा दिन ग्रुप में रैंडम टॉपिक्स पे बातचीत चलती रहती है, तो आपको पता चलेगा कि एक सिचुएशन में एक्चुअल में क्या कहा जाना है English में और उस सिचुएशन में कितने तरीके से sentences को फॉर्म किया जा सकता है। ब्रॉड English आपको पता चलेगी। सारा का सारा गेम एटमॉस्फेयर का है, वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। 200-300 पार्टिसिपेंट्स होते हैं एक ग्रुप में। अपने लेवल का पार्टनर चूज करके आप उनके साथ चैट कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, फोन पे बात कर सकते हैं। गूगल मीट, जूम पे लोग क्या करते हैं, मीटिंग स्टार्ट कर देते हैं, अपनी ग्रुप में लिंक डाल देते हैं। तो जब आप ग्रुप में बैठ के प्रैक्टिस करेंगे तो आपको confidence आएगा, ब्रॉड English पता चलेगी, पता चलेगा कि आप कितना पब्लिक में बोल पा रहे हैं। और शाम को हमारी लाइव क्लासेस होती है, तो वहां पर भी we simply come together every evening and we discuss some complicated grammatical rules and structures in English for two hours. दो घंटे तक डिस्कशन चलता रहता है। तो जब आप डेढ़ दो घंटा रोजाना सेशन में बिताएंगे, नए नए sentences सुनेंगे, साथ के साथ ग्रामर समझेंगे, लॉजिक समझेंगे उनका कि इनको इस तरीके से क्यों कहा जा रहा है, पंद्रह बीस दिन में कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। Sentences को बोलने की आदत में डालने के लिए प्रैक्टिस पार्टनर्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। जब भी प्रैक्टिस करनी है ग्रुप में अप्रोच कर सकते हैं आप किसी को भी, राइट। तो फ्लुएंसी के लिए जो जो चीज़ें चाहिए ऑलमोस्ट सब यहाँ पर आपको मिल जाएगा। सारा कुछ अनलिमिटेड है, कोई मंथली फी चार्ज नहीं करते हैं, वन टाइम छोटा सा रजिस्ट्रेशन है, तो फीस की चिंता मत करिएगा। मोस्ट welcome है आपका, लाइव क्लासेस में आइएगा। Let's get back to it now. जैसे मैं कुछ करता ही नहीं हूँ, जैसे कि वाइफ ने कहा it's easy to talk, try walking in my shoe and then you will find out, तब आपको पता चलेगा मेरी कंडीशन। अब हस्बैंड कह रहा है जैसे मैं कुछ करता ही नहीं हूँ। अब इस लहजे में हम कह देते हैं जैसे मैं कुछ करता ही नहीं हूँ। सो सिंपल कुछ sentences हैं जो ट्रांसलेट किए जा सकते हैं। As if I do nothing, as if का मतलब ही होता है जैसे, as if I do nothing, जैसे मैं कुछ करता ही नहीं हूँ। एज if की जगह पर आप लाइक कर सकते हैं, लाइक I do nothing. तो मैं ऐसे कह रही हूँ like I do nothing, right, या as if I do nothing, जैसे मैं कुछ करता ही नहीं हूँ। I hope you got the point. As if कहाँ पर हम यूज करते हैं। Look at the next sentence. मैं सुबह पाँच बजे उठ के एक वीडियो बना देता हूँ, और जब जब तुम सब सो रहे होते हैं, I am talking about myself, मैं खुद की ही बात कर रहा हूँ यहाँ पर, तो मैं सुबह पाँच बजे उठ के एक वीडियो बना देता हूँ। उस वक्त जब तुम सब सो रहे होते हो, तुम कह रही हो मैं कुछ करता नहीं हूँ, मैं सुबह पाँच बजे उठ के एक वीडियो बना देता हूँ जब तुम सब सो रहे होते हो। दो कंडीशन बतानी है, बहुत ही सिंपल तरीके से बताइए। I wake up at five in the morning. देखिए, I wake up at five in the morning and record a video while you all are asleep.
जब आप सब सोए हुए होते हैं। ये एक गंभीर अवस्था बताई, सब गहरी नींद में होते हैं, राइट। दूसरे तरीके से कहा जा सकता है I wake up at five in the morning and record a video while you all are sleeping, जब आप सब सो रहे होते हैं। गेटिंग माय पॉइंट? तो दोनों वर्ड यूज किए जा सकते हैं, while you all are sleeping या while you all are asleep. While के जगह पर व्हेन का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। I wake up in the morning, मैं सुबह उठता हूं, and record a video when you all are sleeping. आप इस तरीके से कह दीजिए। इस सेंटेंस को अगर हम कहने पर आए तो कम से कम 50 तरीके से इस सेंटेंस को बोला जा सकता है, and the message, the meaning will remain same. Message वही रहेगा और वो 50 तरीके जो हम यूज करेंगे वो आउट ऑफ 300 सेंटेंस स्ट्रक्चर्स होंगे, राइट। 300 से ज़्यादा सेंटेंस स्ट्रक्चर नहीं होते हैं, तो बस वो आपको सीखने हैं और वो कैसे सीखेंगे, लाइव क्लासेस में आएंगे, ग्रुप में प्रैक्टिस करेंगे तो पता चल जाएगा एक बात को कितने तरीके से घुमाया जा सकता है, राइट। सारा गेम एटमॉस्फेयर का है, तो वैसे वो अलग बात है कि मैं मेहनत करता हूँ लेकिन दिखावा नहीं करता। जैसे हस्बैंड ने कहा I wake up at five in the morning and record a video while you all are asleep, जब तुम सब सोए होते हो। बिल्कुल सिंपल तरीके से बोल दीजिए that's another thing, that's another thing that I don't show off my work. ये आपने एक सेंटेंस में बोल दिया, right. That's another thing that I don't show off my work. मैं अपना काम, वर्क का मतलब यहाँ पर काम की बात नहीं हो रही है, वर्क का मतलब हार्ड वर्क ही है। तो लिटरल हम ट्रांसलेशन से जैसा सीखते हुए आए हैं तो हम उन शब्दों के मीनिंग निकालने लग जाते हैं, मीनिंग नहीं होते हैं। तो मीनिंग नहीं निकालना है, सिचुएशन में पकड़ना है कि कौन से वर्ड को यूज किया गया और सेंटेंस में उसका जगह कहाँ है, कौन सी जगह पर उसको बोला गया। So that's another thing that I don't show off my work. आप ऐसे कह दीजिए या फिर इसको आप तोड़ तोड़ के बोल दीजिए that's another thing I work hard but I don't show off. That's another thing I work hard but I don't show off, यानी मैं दिखावा नहीं करता हूँ। तो ऐसा नहीं है कि एक ही सेंटेंस में इसको बोलना है, आप तोड़ तोड़ के, ज़्यादातर आप कोशिश करें कि तोड़ तोड़ के सिचुएशन बताया करें। अगले सेंटेंस पे ट्राई करिए। जैसे आप कहिए खाना बन गया है, इतना ही गर्म खाओगे या थोड़ी देर ठंडा होने दूँ। अब इसके अंदर क्या है, तीन बातें कही जा रही हैं। लिटिल ट्रांसलेशन करेंगे तो अटक जाएंगे, तीन बातें बोलने पे आएंगे तो इट्स वेरी ईजी, बहुत आसान है। देखिए खाना बन गया है, the food is ready, the food is ready यानी खाना बन गया है। अब दूसरी बात क्या कही जा रही है, are you gonna grab it as hot, जितना गर्म है इतना ही गर्म खाओगे। Are you gonna grab it as hot, the food is ready, are you gonna grab it as hot, इतना ही गर्म खाओगे। और should I let it cool down a bit, और should I let it cool down a bit, क्या थोड़ा खाना ठंडा होने दूं, अलाउ करूं ठंडा होने के लिए। लेट मतलब है यूज किया जाएगा इस कंडीशन में। The food is ready, are you gonna grab it as hot और should I let it cool down a bit, या थोड़ा ठंडा होने दूं, क्या मैं उसे जाने दूं, should I let him go, तो should I let it cool down a bit. अगर खाना ठंडा हो गया है, the food has cool down, खाना ठंडा हो गया है, अब खाना ठंडा कर दो, कूल डाउन द फूड, खाना ठंडा होने दो, let the food cool down, तो should I let it cool down. तो जब एक स्ट्रक्चर आ जाएगा ना, if word order समझ में आ जाएगा तो उसके बेसिस पे 100 तरीके से आप बात को कह पाएंगे, राइट। सारा गेम वर्ड ऑर्डर को सीखने का है। अगला सेंटेंस देखे, ये लो प्लेट गर्म है, ध्यान से पकड़ो, अपना हाथ मत जला लेना।
तीन बातें कही जा रही हैं। एक अवस्था है जब हम किसी को कहते हैं ये लो सामान, here you go, there you go, interchangeably use करे जाते हैं, बस थोड़ा सटल सा डिफरेंस है। Let's not deep dive into it right now. So here you go यानी कि ये लो, right. The plate is hot, plate गर्म है, be careful not to burn your hand. Be careful कह करके आपने कह दिया हाथ मत जला लेना। देखिए वहां शब्द कोई दूसरे हैं, सिचुएशन ये है जब आप किसी को कह रहे हैं ऐसा मत कर लेना, so be careful about it, be careful about it. तो सिचुएशन के हिसाब से वर्ड सीखना है। So here you go, the plate is hot, be careful, don't you burn your hand, अपना हाथ मत जला लेना। Don't you burn your hand भी कह सकते हैं, not to burn your hand भी कहा जा सकता है। छोटे छोटे sentences हैं। So I want you to repeat this sentence after me, मेरे साथ आप रिपीट करके देखिए। आप एक और तरीके से इस चीज़ को कह सकते हैं, अगर मान के चलिए आपको कहना ही पड़े here you go, the plate is hot, watch your hand. Watch your hand आपने कहा, इसका मतलब यही है हाथ को ध्यान से, हाथ मत जला लेना, राइट। तो सारे ऐसा नहीं हिंदी के जो शब्द यूज कर रहे हैं वो सारे हम English में भी यूज करें। पर्पस होना चाहिए मैसेज जाए मेरा बस। तो तुम मुझे छोट मैं, मैं तुम्हें छोटा बच्चा लगता हूँ क्या? मैं तुम्हें छोटा बच्चा लगता हूँ क्या? अब ये कितनी तरीके से कहा जा सकता है। आप कह दीजिए do you think of me as a child, do you think of me as a little kid. Kid, child, दोनों का मतलब वो है। तो do you think of me as a kid, इतना यह सीखने वाली बात क्या है, do you think of me उस कंडीशन में कहा जाएगा क्या तुम मुझको समझते हो। जैसे कहते हैं ना हम कई बार, मुझे बेवकूफ मत समझो, so don't think of me as a fool. I hope वहां से स्ट्रक्चर आ गया, do you think of me as a little kid, तुम मुझे छोटा बच्चा समझती हो। तो इस सेशन के बारे में आप प्लीज़ मुझे फीडबैक दीजिएगा। आप बिल्कुल कमेंट में कुछ भी नहीं लिखते हैं, कुछ भी लिख दीजिएगा। अब already given my WhatsApp number, live classes में आइए, वहाँ पर 15-20 दिन में कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। सारा का सारा गेम एटमॉस्फेयर का है, मैं कितनी बार रिपीट करूँ। ओके, सो प्रैक्टिस करते रहें, फिर मिलेंगे एक नए सेशन के साथ। Till then bye.